हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार दारोगा भर्ती 2023 1275 पदों के लिए लाखों अभ्यर्थी फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं। आज के डेट में जो अभी मैं देख कर आ रहा हूँ, सवा तीन लाख रजिस्ट्रेशन हो चुका है अभी के डेट में। काफ़ी अभी समय है, अभी तो आधा दिन ख़त्म हुआ, आधा दिन बचा ही है। मैं आपको बात करूंगा कि जो आज BPSSC, Bihar Fire Service और Bihar Excise daroga के अंतर्गत जो फाइनल मेरिट लिस्ट जारी किया है फिजिकल होने के बाद, उसके CUT OFF के बारे में मैं बात करूंगा, जिसको देखकर सभी लोग हैरान हैं। साथ में मैं EXAM DATE के बारे में, ये 1275 का EXAM DATE कब कंफर्म है, कब आपके एग्ज़ाम के लिए कितना समय मिल रहा है तैयारी करने के लिए, और इसका पीटी के साथ साथ मेंस भी अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि मेंस में बहुत आपको लगभग जो अगर आपका पीटी का रिजल्ट देता है जनवरी मिड तक, तो आपका अप्रैल शुरुआत में ही आपका ज़रूर आपका मेंस के एग्ज़ाम कंडक्ट करा लेगा BPSSC, अगर उसको सेंटर मिल जाते हैं तो ठीक। क्योंकि इससे पहले भी जो भर्ती हुआ था आप देखिएगा उसमें वही प्रक्रिया अपनाया गया था कि दिसंबर में एग्ज़ाम ले लिया गया था, जनवरी में रिजल्ट दे दिया गया था, और अब तो उससे भी जल्दी मुझे तो लगता है कि मार्च तक मेंस एग्ज़ाम कंडक्ट करा लेगा BPSSC के, कि जिस तरीक़ा से जो EXAM DATE निकल कर आ रहा है, मैं आपको नोटिस दिखाने की कोशिश करूँगा जो डीएम को लिखा गया है। अब यहाँ पर आप देखिएगा, ये CUT OFF के ऊपर भी हम बात करेंगे कि जो CUT OFF जारी किया गया है BPSSC द्वारा, और उसमें सीट भी खाली रह गया है। एक बड़ी बात आपको यहाँ पर निकल कर आ रहा है कि सीट भी खाली, और सीट कैसे खाली रह गया है तो फिजिकल में लड़के क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं। और फिजिकल में लड़के क्वालिफाई नहीं करने के कारण बस यही था कि फिजिकल के लिए बहुत कम समय दिया गया था, ठीक ना। तो वैसे तो ये बहुत कम समय दिया ही गया था हर प्रक्रिया के लिए, पी टी के लिए, मेन्स के लिए, फिजिकल के लिए, क्योंकि आपके लोग चौंसठ पदों पर यह था, टोटल चौंसठ पदों पर भर्ती था। इसके लिए आप देखिएगा कि बहुत कम आपको इसमें समय भी मिला था। चलिए मैं आपको सबसे पहले एक नोटिस ये दिखा दूं, ये जो आपको कार्यालय जिला पदाधिकारी द्वारा जो मुंगेर वाला ये चीज़ है, और काफ़ी लड़के पूछ रहे थे कि सर जी क्या आ, इस EXAM DATE में हो जाएगा एग्ज़ाम जो आपको निकल कर आ रहा है सत्रह दिसंबर को, जो रविवार को, सो सेंटर मिल जाएगा तो एकदम श्योर है कि इस डेट में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। अभी तो ये जिला मुंगेर का आपका चीज़ है, और मुझे लगता है कि इस डेट में ही आपको BPSSC exam conduct करा लेगा, क्योंकि दो ही शिफ्ट में एग्ज़ाम कंडक्ट उसे कराना होता है। देखिए कभी भी दरोगा का जब भी फॉर्म भरा गया है, आप देखिएगा शुरू से निकाल कर देखिए, तो फॉर्म सबसे पहले साढ़े पाँच लाख, उसके बाद जो भर्ती आया यानी सत्रह सौ सत्रह वाला भर्ती में साढ़े पाँच लाख के करीब आप देखिएगा कि फॉर्म मतलब अप्लाई हुआ था। उसके बाद देखिएगा कि लगभग उतना ही आपको दो हज़ार उन्नीस वाला भर्ती में, और दो हज़ार जो बीस वाला भर्ती था बाईस सौ तेरह पोस्ट का दरोगा का, उसमें कुछ आपको ज़्यादा फॉर्म अप्लाई हो गए थे, लेकिन फिर भी बहुत से लड़के एग्जाम देने नहीं आते हैं। तो ये दो शिफ्ट में आराम से एग्जाम BPSSC conduct करा लेता है, और इस बार भी वही है। और ये जो लिखा गया था सेंटर उपलब्ध कराने के लिए अपने अपने जो हाई स्कूल में लिखा जाता है, कॉलेज में लिखा जाता है कि सेंटर उपलब्ध कराया जाए इस डेट में एग्ज़ाम आपको BPSSC कोशिश कर रहे हैं कंडक्ट कराने को। और ये आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट पर ये जारी नहीं किए जाते हैं।
ये इंटरनल नोटिस होता है जो कि जारी किया जाता है डीएम को। डीएम अपना इंटरनल नोटिस जारी करते हैं हर स्कूल को, ठीक ना, हर जिले में आप देखिएगा तो सेंटर उपलब्ध कराने के लिए, और बाकी जो सेंटर का पैसा खर्च होता है सब चीज़ के लिए वो उसका इसमें ये नाम देना होता है, ठीक। सो ये आप देख सकते हैं कि आ, सभी चीज़ इसमें दिया है। अतः अनुरोध है कि वांछित प्रपत्र में वांछित सूचना दिनांक चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक अचूक उपलब्ध कराने की सुनिश्चित की जाए। तो ये आपको पहले का नोटिस है जो मैंने आपको दिखाया, जो जारी किया गया था, और इसी डेट में आपको मानकर अभी तैयारी करना है। एकदम एक्यूरेट सत्रह दिसंबर के डेट में मानकर अभी तैयारी कीजिए, क्योंकि मुझे ना लगता है कि इससे ज़्यादा समय आपको देने वाला है बिहार दरोगा यानी कि BPSSC बारह सौ पचहत्तर पोस्ट के लिए। इससे अधिक समय मुझे नहीं लगता है जितना मैं आपको देख रहा हूँ कि ये समय दे, देगा, ठीक ना। और आपको अगर किसी और के कहने में और आप ये सोचिएगा कि चलो अभी तक कुछ नहीं हुआ है, चलो अभी ज़्यादा समय मिल जाएगा, सो देखो ज़्यादा समय मिलेगा तो सबको मिलेगा, अगर ना मिला तो फिर आपका सपना धरे का धरे रह जाएगा। और इस बार कुछ तो बदलाव जरूर एग्जाम में देखने को मिलेगा, क्योंकि जिस तरीके से हर एग्जाम में बदलाव हो रहे हैं और ऐसे जैसे चौंसठ चौंसठ पदों में भी जो बदलाव देखने को मिला है, कहीं ना कहीं इस एग्जाम में भी आपको झलकते हुए दिखाई देगा। तो आपके पास बहुत कम समय बचा हुआ है, उस समय को यूटिलाइज कीजिए और इसी डेट को मानकर तैयारी आपको करना है। अब अब बात कर लेते हैं कटअप के ऊपर, जो BPSSC जो आपको आज रिजल्ट जारी किया है सब इंस्पेक्टर प्रोविजन डिपार्टमेंट के अंतर्गत और आपको Sub divisional fire station officer जो फायर सर्विस के अंतर्गत, ये जो आपको आज रिजल्ट इनका फाइनल जारी कर दिया गया है। तो जिन लोगों का आपको सिलेक्शन हुआ है, मेरे तरफ से Study Mood परिवार की तरफ से उनको बहुत बहुत बधाई हो। बहुत से अभ्यर्थी ने मैसेज भी किया, तो अच्छी बात है आप लोग सेलेक्ट हो गए और अब बिहार की <laughs> सेवा करेंगे। चलिए अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि कट ऑफ के ऊपर। तो कट ऑफ के ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें भी और टफ कंपटीशन था। कंपटीशन तो नो डाउट टफ ही था क्योंकि सीट की संख्या कम थी, लेकिन स्टूडेंट अच्छा खासा थे। अब यहाँ पर आप देखिएगा कि टोटल देखिए ग्यारह जो पोस्ट था ये एक्साइज दरोगा कराता है, तो एक्साइज प्रोविजन डिपार्टमेंट के अंतर्गत जो आता है। और तिरपन तिरपन जो पोस्ट यहाँ पर देखिएगा, तिरपन जो पोस्ट था ये अग्नि अग्निशामक पदाधिकारी का पोस्ट था, ठीक। अभी इसके एग्जाम आपको जो कराया गया था यहाँ पर दिया हुआ है लिखित परीक्षा प्रारंभिक, और फिर यहाँ पर मुख्य परीक्षा आप देखो तीन नौ दो हज़ार तेईस देख रहे हो कितना आपको कितना कम समय दिया गया है दोनों परीक्षाओं में, और साथ में फिजिकल के लिए भी बहुत कम समय दिया गया था। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर परीक्षा में सफल अभ्यर्थी की शारीरिक दक्षता परीक्षा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 12 अक्टूबर 2023 को ही कंडक्ट करा लिया गया था। तो बहुत कम समय दिया गया था, लेकिन फिर भी इस समय में लड़के सब अपना तैयारी किए, पहले से जिनका तैयारी था वो अच्छे से प्रदर्शन कर पाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुल शारीरिक दक्षता परीक्षण के लिए पात्र कुल तीन सौ चौरासी अभ्यर्थी में से तीन सौ इकतालीस अभ्यर्थी आए थे और तिरालीस अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे थे, जिसमें से तीन तो मेरे ही जान पहचान के हैं और उनका सचिवालय में हुआ है, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सचिवालय में करा रहे थे और पहले से लेवल छः के जॉब कर रहे हैं, ठीक। तो इसलिए उन्होंने बोला कि नहीं हमसे नहीं होने वाला है इतना जल्दी, फिजिकल भी हम लोगों से नहीं बनने वाला है। और तीन तो खुद ही मेरे नज़र में हैं जो लड़के छोड़े हैं इस तिरालीस में से, बाकी और भी बहुत से अभ्यर्थी होंगे। अब यहाँ पर देखिए शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान विभिन्न चरणों में निम्नलिखित कारणों से अयोग्य अभ्यर्थी का विवरण निम्नलिखित है। जो छठे हुए देखिए दौड़ में, देखिए सबसे अधिक दौड़ में दो अड़तालीस अभ्यर्थी छट गए। अन्य स्पर्धा और जांच माप जांच में देखिएगा तैंतीस अभ्यर्थी छट गए। मतलब अन्य स्पर्धा मतलब हाई जंप जो होता है, लॉन्ग जंप जो होता है, या आपको जांच जो आपको शारीरिक होता है, मतलब कि हाइट वाइट, इसमें आपको छटे हुए हैं। टोटल दो सौ बयासी तो छट ही गए, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तीन सौ इकतालीस में से आप देखिए दो सौ बयालीस तो छट ही गए। अब फाइनल मेरिट लिस्ट जब बनाने के समय आया तो एक साइज़ वाला तो टोटल ग्यारह का ग्यारह सीट फुल हो चुका है, लेकिन यहाँ पर आप देखिएगा कि जो फायर वाला है वो मात्र आप देखिएगा यहाँ पर कि यहाँ पर पैंतालीस सीट ही फुल हुआ है तिरपन में से, तो सीट खाली रह चुका है। और सीट क्या है, खाली है क्योंकि लड़के नहीं मिले हैं तो इस कारण से खाली है। और इसी पर बार बार सभी लोग आवाज़ उठाते हैं कि अगर सीट खाली रहने से क्या फ़ायदा, अगर मान लीजिए बाद में भी लड़के छोड़ देते हैं, जैसे कि बहुत से लड़के दरोगा बने हुए हैं, नो डाउट बहुत से लड़के दरोगा इस बार बने जो बाईस सौ तेरह वाले में, वो आपको सचिवालय वाले में भी बहुत से लोगों का सिलेक्शन हुआ है, मेरे जान पहचान में बहुत से ऐसे दरोगा है जो कि इस बार आए थे अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा कर गए, तो उनका जब सचिवालय सहायक में हो जाएगा तो वो क्यों रहेंगे दरोगा में। वो साहब बोलते हैं कि हम दरोगा छोड़कर सचिवालय सहायक, तो उस कारण से आप देखिएगा जो वो तो सीट घट जाता है। अब ये फिर से प्रोसेस, अगला प्रोसेस में उस सीट को जोड़ना, फिर से रोस्टर क्लियर करना, ये बड़ा दुविधा वाला हो जाता है। क्या होता बढ़िया कि वेटिंग लिस्ट जारी कर देता, जो छोड़ेगा उसके स्थान पर कोई और को भेज दिया जाएगा। तो ये सबसे बेस्ट में आपको मतलब और भी जो होता है आयोग जो है सेंट्रल आयोग वो ऐसे ही करता है, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें जो अवर निरीक्षक मध्य निषेध में है, ये ग्यारह रिक्ति में से नौ पुरुष हैं और दो आपको महिला अभ्यर्थी हैं। और वहीं अनुमंडल अग्निशामक पदाधिकारी तिरपन गो में से पंद्रह पुरुष है और आपको जो है तीस महिला। आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए, ये देखिए एक और यहाँ पर देख सकते हैं कि एक क्या चीज़ बनते हुए दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर इतिहास बनते हुए दिखाई दे रहा है कि अन, अनुमंडल अग्निशामक पदाधिकारी के पद पर तिरपन रिक्तियों के विरुद्ध में पंद्रह गो मात्र पुरुष हैं और तीस गो महिला, यानी कि सीधे डबल महिला आई है। पंद्रह पुरुष इसमें सेलेक्ट हुए हैं और तीस जो पैंतालीस में से तीस आपको महिला आपको सेलेक्ट हुई हैं, यानी डबल महिला का रिजल्ट हुआ है। और ये आपको देखिए, ये इससे आपको क्या अंदाज़ा मिलता है कि इससे अंदाज़ा आप ये लगा लीजिए कि जो महिलाओं की सीट आरक्षित है, जो ध्यान में रखिएगा तीन परसेंट बीसी कैटेगरी के अंतर्गत और पैंतीस परसेंट ओवरऑल जो सीट आरक्षित होता है, इन सीट पर तो ये फाइट करेंगे ही, और भी सीट पर ये ले सकती हैं अगर इनको मतलब कि उसके एलिजिबिलिटी रखते हैं और लड़का सब नहीं मिल पाता है। तो वही चीज़ यहाँ पर देखने को आपको मिला हुआ है। और अगर ये पैंतीस परसेंट में से अगर लड़की नहीं मिल पाती है एलिजिबल तो वो आपको मेल को चला जाता है, ये भी ध्यान में रखिएगा, ठीक। सो ये कट ऑफ मार्क्स देख लीजिए, कट ऑफ मार्क्स के ऊपर हम बात कर लेते हैं। तो अच्छी यहाँ पर देखने को मिला है कि आपको पंद्रह को जो है अग्निशमन में आप देखिएगा पंद्रह मेल है तो तीस फीमेल को सिलेक्शन हुआ है। अब वो सभी का ट्रेनिंग होगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपको अवर निरीक्षक मध्य निषेध है, यहाँ पर अनुमंडल अग्निशामक पदाधिकारी है, दोनों का आपको अलग अलग कटअप जारी किया गया है ना, अलग अलग सीट था। अनारक्षित के अंतर्गत देखिएगा एक्साइज दरोगा के अंतर्गत आपको जो कट ऑफ गया है ये देख सकते हैं कि महिला का जो कटअप गया है यहाँ पर देख सकते हैं ये एक सौ अठहत्तर पॉइंट टू गया है, लेकिन मेल का जो गया है यानी पुरुष का एक सौ चौरासी पॉइंट एट गया है।
अच्छा खासा कट ऑफ है 200 में, ये मैं आपको बता रहा हूँ। 200 निगेटिव होने के बाद मतलब 0.2 अंक जो है, दो अंक सही करने पर मिलता है और 0.2 अंक जो होता है वो कट जाता है, वन वन टेंथ आपको निगेटिव इसमें होता है, ठीक। सो यहाँ पर आप देख सकते हो, और ये मेंस के जो आपको पेपर होते हैं ना उसी पर मेरिट बनता है। तो एक सौ चौरासी पॉइंट एट जो गया है, लगभग एक सौ पचासी आप मान सकते हैं। ये कट ऑफ अनारक्षित में गया है मेल पुरुष का आपको एक्साइज वाला ग्यारह वाला में, ग्यारह पोस्ट वाला में, और फीमेल का जो गया है एक सौ अठहत्तर पॉइंट टू गया है, ये दो सौ, दो सौ में। एक बार ध्यान में रखिएगा, अगर सौ में निकालना है तो आधा कर दीजिएगा, यानी क्वेश्चन में निकालना है तो दो से भाग दे दीजिएगा, निकल कर आ जाएगा। आर्थिक रूप से कमजोर जो आपको एक्साइज दरोगा वाला है उनका एक सौ अठहत्तर पॉइंट फोर गया है मेल जो ई डब्ल्यू एस है उनका, और फीमेल का तो सिलेक्शन ही नहीं हुआ है, साफ यहाँ पर खाली है। अनुसूचित जाति का आप देख सकते हैं, अनुसूचित जाति में देखिएगा कि 160.4 गया है सिर्फ मेल का, क्योंकि फीमेल का सिलेक्शन नहीं हुआ है। अनुसूचित अत्यंत पिछड़ा वर्ग में आपको कोई सिलेक्शन नहीं हुआ है, इस बात को भली भांति याद रखिएगा। और यहाँ पर पिछड़ा वर्ग में देख लीजिए, पिछड़ा वर्ग में 180.2 आपको गया है मेल का, और पिछड़े वर्ग की महिला के लिए कोई सिलेक्शन नहीं हुआ है, क्योंकि ग्यारह ही सीट था आपको एक्साइज जो दरोगा है उसमें। अब हम बात करते हैं, थोड़ा धुंधला दिखाई दे रहा होगा, मैं इसे जूम कर देता हूँ और समझाता हूँ आपको। फिर ये रहा अनुमंडल अग्निशमन पदाधिकारी जो है, इनके बारे में देख लीजिए। इनका जो जनरल का कट ऑफ गया है वो गया है आपको एक सौ पचहत्तर पॉइंट एट, ये जनरल का मेल का कट ऑफ है, और फीमेल का एक सौ तिहत्तर पॉइंट सिक्स। इससे आपको अंदाज़ा लगा सकते हैं, इससे अंदाज़ा ये लगता है कि जो आप पीटी में डिफरेंट देखते हैं मेल फीमेल में बड़ा भर्ती में, वो अब मेंस में नहीं देखने को मिल रहा है। इससे पहले भी जो दरोगा का एग्जाम हुआ है बाईस सौ तेरह वाले में, उसमें भी मेंस में तो लड़की लड़का लगभग समतुल्य हो जाता है, कुछ ही अंकों का अंतर बस रहता है, एक बात ध्यान में रखिएगा। तो मेंस में कट ऑफ अपने आप ही बढ़ जाता है, फिजिकल के बाद जो मेरिट लिस्ट बनता है ना, उसके बाद आप देखिएगा कि फाइनल मेरिट का ऐसे ही कट ऑफ आपको देखने को मिलता है, ठीक ना। ई डब्ल्यू एस में देख सकते हैं एक सौ इकहत्तर पॉइंट सिक्स गया है, एक सौ इकहत्तर पॉइंट सिक्स ये मेल के लिए गया है, और एक सौ इकहत्तर पॉइंट फोर जो गया है फीमेल के लिए। बाकी यहाँ पर मैं आपको देख लेता हूँ और भी अलग अलग कैटेगरी वाइज अनुसूचित जाति के लिए देख लीजिए, अनुसूचित जाति के लिए जो गया है एक सौ सैंतालीस गया है मेल के लिए, और फीमेल में कोई सिलेक्शन नहीं हुआ है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग में देख सकते हैं एक सौ चौंसठ पॉइंट एट गया है मेल के लिए और एक सौ चौंसठ पॉइंट एट गया है फीमेल के लिए भी, यानी कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी ईबीसी में आप देख सकते हैं अग्निशामन में आपको दोनों मेल फीमेल दोनों का बराबर कटअप गया है। पिछड़ा वर्ग में देख सकते हैं कि एक सौ सड़सठ पॉइंट सिक्स गया है मेल का और एक सौ सड़सठ पॉइंट फोर गया है फीमेल का। ये बात ध्यान में रखिएगा, ये आपको बीसी कैटेगरी के अंतर्गत है, ठीक है। और फिर पिछड़े वर्ग की महिला जो है बीसी के जो तीन परसेंट सीट आरक्षित होता है उसके महिला का गया है एक सौ सड़सठ, क्योंकि ये सिर्फ महिलाओं के लिए होता है तो एक सौ सड़सठ गया है। सो ये आपका कट ऑफ है, ये अपने आप में कट ऑफ चौंकाने वाला है और सीट की संख्या कम था, लेकिन फिर भी इसमें सीट खाली रह गया, सीट खाली नहीं रहने देना चाहिए था। अब इसका कोई और प्रावधान होता है, जैसे कि फिर से एक लिस्ट जारी किया जाएगा और जो लड़कों का सीट जितना खाली है उसके अनुसार फिर बुलाया जाएगा और फिर उन लोगों का फिजिकल करा कर ये प्रक्रिया कर लिया जाएगा। नहीं तो फिर समझिए बड़ा लंबा प्रक्रिया चलता है। अभी देखते पीटी होता है, मेंस होता है, फिर फिजिकल होता है, तो क्यों नहीं जो पहले से पीटी दिए हुए हैं, मेंस दिए, मतलब कि मेंस के एलिजिबल हैं, उनको फिर से मेंस अगर कराना है तो करा सकते हैं, या मेंस में ही अधिक रिजल्ट निकाल कर दे सकते हैं और उनका फिजिकल कराकर फिर से इन्हीं के साथ ज्वाइनिंग करा सकते हैं, सीट खाली भी नहीं रह सकता है। और ये बात बहुत पहले से उठाया जा रहा है, लेकिन आयोग के कान पर अभी जो मतलब नहीं रेंग रहा है, कहने का मतलब कुछ नहीं उनका सुनाई देता है, ठीक ना। हर बात रखने की कोशिश किया गया है, पहले भी अभी भी रखने की कोशिश किया जाता है, लेकिन कहाँ कोई मानता है, ठीक ना। इसमें बड़े लोगों का भागीदारी चाहिए, जब वो लोग दबाव बनाएंगे तो हो सकता है कि ऐसा देखने को मिले कि ये अपना वेटिंग लिस्ट जारी करे, ठीक। यही था और मैं सोचा कि आप लोगों को इस बारे में जानकारी दे दूं कि अब दिन प्रतिदिन कट ऑफ बढ़ते जा रहा है और 1275 में इस बात को ध्यान में रखिएगा, आपको ये नहीं भूलना चाहिए कि सीट की संख्या बहुत ही कम है और कंपटीशन भी टफ है और दिन भी बहुत कम मिल रहा है, यानी कि आपको 17 तारीख को डेट मानकर, 17/12 का डेट मानकर आपको तैयारी करना है। सो आपको अगर त्यौहार वहार बिता लिया जाए तो मैक्सिमम आपके पास 40 से 45 दिन मतलब मिलेंगे। त्यौहार बीच में जो पड़ रहा है उसको ख़त्म कर लिया जाए, अगर त्यौहार आप नहीं मनाते हैं तो आपके पास 50 से 55 दिन बचेगा, ठीक ना। और उसको आप अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कीजिए, लिमिटेड बुक फॉलो कीजिए, आपका सिलेक्शन जरूर होगा। हम भी अभी घर आए हुए हैं, जैसे ही यहाँ से निकलते हैं आप लोगों को फुल मॉक टेस्ट प्रोवाइड कराने शुरू कर देंगे एप्लीकेशन पर भी और पूरे एकदम सिलेबस के अनुसार, ठीक। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।